नमस्कार उम्शान्ती आप देख रहे हैं पीस न्यूज और आपके साथ मेहुतुलसी शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला लेकिन उससे पहले देखते हैं आज की हेडलाइन्स पूने में स्वधर्मे स्तित परधर्मों भयावह विशे पर ओनलाइन संत समागम धार्मिक प्रभाग एवं जगदंबा भवन का आयोजन ओडिसा के अरादी में नय भवन पावन धाम की रखी गई निव, मुख्याले से आई बी के राजु ने शुब संकल्पो द्वारा भवन के निर्मान का कार्य पूरा करने का कियावभान और आखिर में मुंबई के मलाड में लाइफस्टाइल ट्रांस्वोमेशन बीजी बट ईजी विशेप और ओनलाइन टॉक फिल्म एवं टीवी अभीनेता राकेश बेदी एवं अंतराष्ट्रिय बॉक्सर निखत जरीन से हुई बातचीत गिरावट की और जाती मानवता को संबल देने के लिए जगत नियंता परमात्मा ही सहारा है इन्ही बातों को सपश्ट करने के लिए ब्रह्मा कुमारीज के धार्मिक सेवा प्रभाग एवं पूने स्तित जगदंबा भवन द्वारा सुवधर में स्तित परधर्मो भयावह इस थीम के अंतरगत ओनलाइन संत समागम आयोजित किया गया इस संत समागम में मुख्य अतीतियों में करवीर स्तित श्विशंकराचार्य पीठ के पिठादीश विज्यानर सिंग भारतेजी पाटन स्तित धारेश्वर मठ के मठाधी पती डॉक्टर निलकंट शिवाचार्य महस्वामी जी पूने के वारकरी के वतनकार डॉक्टर वामचंद्र देखने महराज एवं आडंदी से संस्क्यूत गरंथ अध्यापक डॉक्तर नारायन जाधव महराज ने अपने विचार व्यक्त किये अपने आत्मा की अवर भी इच्छा है मुझे क्या करना है मुझे पूजा करनी है जर्म करनाय आनाय जर्म करनाय ये सथ करमा जिस धर्ममें में मिलते हैं वहाल केवल हिंदु भर्माय एक धर्म के दोल रूप्य एक धर्माचा अंप्रदा की रूपए disgusting हैं अपनचे पाहले संप्रदाइक रूपए इनधू मिस्लिम बाग्रे दधर्माच था तांवी RP उत्तुंग मानोती ची आनी जिवन मुल्यांची मांड़नी करना है। आनी मुनुन रुग्वेदार पासून, नानिश्वरी परियंत आनी सकरसंतांचा संकिर्तना कुन सुद्धा धर्माचा विवेचन केले कारेक्रम में आगे धार्मिक प्रभाग के मुख्याले संयोजक विके रामनाथ, पुने स्तित जगदंबा भवन की संचाली का विके सुनन्दा, एवं वरिष्ट वाज्योक शिक्षक विके दश्वत ने भी विशय के तहत अपने उद्गार व्यक्त किये। विश्व का जो रचेता है, सत्यम, शिवम, सुन्दरम का सत्य है, चैतन्य है, उसकी जो रचन है, जो आत्मा, सत्य चित आनंद स्वरू का सत्य है, चैतन्य है, चित्य है, वहाँ समझ है, सत्य क्या, असत्य क्या, क्या करना चे, क्या नहीं करना चे, समझ है। इसके कारण समझ से जो कर्म करते है, उसके अंदर आनंद है, सुख है, परमानंद है, स्वयम भी उस कर्मों से, उस आचरन से, उस बोर से सुखी है। दरब गलानी तो हम खुली आखों से देख रहे हैं, कि कैसे व्यक्ति, रॉंग राइट, पाप पुन्य की, समझ से परे जाकरके, जिसको जो चाहिए, वैसा वो कर्म कर रहा है। लेकिन संसार के अंदर बिद प्रती दिन, चिंताय, बीमारिया, दुख, अशांती, तणाव, नपुरत, वैर्विरोध बढ़ता जा रहा है। इसको रोकने की ताकत, हमने यही देखा, कि इसको रोकने की ताकत परमात्मा के अंदर है। भगवन ताने सांगितल, कि परधर्म भयावा हा, तो परधर्म मंजे शरीराचा धर्म। ये शरीराचा गर्म इंद्रियाचा द्वारेज विकाराची द्वार उगड़ली जाताथ। जसा स्वधर्मा चा द्वारे जान, पवितर्दा, सुख, शान्ती, आनंद, प्रेम, शक्ती हेच द्वारे स्वधर्मा तुन्जा उगड़ली जाताथ। पर धर्मा मधून काम, क्रोध, लोब, मोह, अहंकार, इर्षा, त्वेश, आलस्य, आशा प्रकारचे दर्वाजे जाहेत। ते पर धर्मा मधून उगड़ली जाताथ। जे जावलेला आपन देहा कड़े पहातों तर देहा कड़े पाहिले शिवाए। या पर देहा कड़े पाहिले शिवाए, काम विकाराची उत्पत्ती होत नहीं। कारेक्रम में विके राजु ने सभी को अपने शुब संकल्पों द्वारा पावंधाम के कारी को जल्द से जल्द पूरा करने के लिए प्रेद किया। वही इस पावंधाम के निर्मान के लिए सेवा केंद्र से जुड़ी 105 वर्षिय उशा माता द्वारा, इश्वरिय सेवा में भूमी भेट करने पर बीके बहनों द्वारा उनका सम्मान भी किया गया। मिठे बाबा, ओ प्यार बाबा, सूरत जिसकी चांद सी है, दिल है सागर जैसा। मुंबई में मलार सेवा केंद्र द्वारा लाइफ स्टाइल ट्रांस्फोर्मेशन बीजी बट इजी विशय पर उनलाइन टॉक आयोजित की गई, जिसमें मुख्य वक्ता के तौर पर फिल्म तथा टीवी अभिनेता वाकेश बेदी, एवं अंतराष्ट्य बॉक्सर निखत जरीन ने अपने व्यक्तिगत जीवन के अनुभव साजा किये। जब हमें लगेगा कि यह सही नहीं है, तो हमें सोचना चाहिए, फिर हमें देर भी नीड़ चेंज। आप 99.999% से भी काम नहीं चला सकते, आप तो 100% concentration इस सवे आप काम करते हैं तब चाहिए होती है। आपका सब्सक्राइब आप एक शॉट गे रहे हैं, तो आपका शॉट एधर से 1.5 मिनट का है, तो आपकी कितनी भी समस्याइं, इसमस्याइं, कितनी भी आपकी health problem, कोई भी आपकी financial family problem, वह उस 1.5 मिनट के लिए तो आपको घूलनी ही पड़ेगी। वरना वो कही न कही शो करेगा, आप के काम में शो करेगा, आप डायलोग भूलेंगे, आप अपने मार्ट पे नहीं आएंगे, आप अपनी लाइट सीट से नहीं लेंगे, आप क्यू नहीं समझेंगे, आप करेक्टर से बाहर हो जाएंगे, हजार चीज़े होती हैं, भला ही पहले आप परिशान हो उसके बाद आप फिर परिशान रहें इस दौरान फ्लेमिंगो सेवाकेंद्व प्रभारी बीके निर्जा ने बीजी रहते हुए जीवन को इजी बनाने के टिप्स दिये वही ऑनलाइन राज्यों का अभ्यास भी कराया इस रहने का सबसे अच्छा टेक्नीक है तो प्रैक्टिस बीग इन दॉममेंट इस पल में रहना है इस पल का आनन्द लेना है तो ये प्रैक्टिस इजी रहने के लिए बहुत ही अच्छा है दूसरी बात है प्रैक्टिस अप्लाइंग अ डॉट जो भी सिटुएशन जाते हैं लाइफ में उसको डॉट यहते हैं not and dot say not and then apply a dot यानि मुझे इस सिटुएशन में negative नहीं सोचना है not और उसको full stop लगाना है dot हरियाना में कुरुक्षेत्व विश्व विद्यालाय में online student induction program 2020 के अंतरगत बीटेक विद्यावतियों के लिए mastering emotion विशेपर कारेशाला का आगास किया गया इस कारेक्रम में दिल्ली के लोधिरोड सेवाकेंदों से प्रेड़क वक्ता भी के प्यूशने जीवन में आगे बढ प्रेड़ने के लिए तथा व्यक्तिगत विकास के लिए सकरात्मक emotions को बढ़ावा देने पर जोड़ दिया आज हमें अपने बारे में पता नहीं है हमें सारी दुनिया के बारे में पता है लेकिन emotions, decision power, will power, concentration power, वो सारी hardware में नहीं है हमें अपने आपको जानना है आपको टीचर बोलते ना मन लगा के पड़िये मन कहा है मन तो body में नहीं है मन hardware में नहीं है मन software का हिस्सा है अब आप यहां तो बैठे है मैं आपको देख रहा हूंगे लेकिन आपकी body यहां है मन कहा है मुझे पता नहीं है कारेक्रम में आगे question answer session के बाद सभी प्रतिभाग्यों ने अपने अनुभव साजा किये हैद्वबाद के शांती सरोवा विट्विट सेंटर द्वारा online refreshing talk में गुरुग्राम के ओम शांती विट्विट सेंटर से राजयोग शिक्षी का बीके विद्यात्वी ने मुख्य वक्ता के तौर पर चाच्छा की इस online कारेक्रम का विशे रहा enhancing emotional stability जिस पर बीके विद्या प्रेजेंटेशन के माध्यम से भावनात्मक स्तीवता को बढ़ाने के लिए कई युक्तिया बताई spirituality or sq means to be connected to yourself and to exactly see what is your purpose what are your blockages and then you can easily reach up to your designed level of IQ and EQ so spirituality itself means a balanced state पूने की क्वाटरगेट सेवाकेंद्र द्वारा तनावमुक्त जीवन की ओशधी आध्यात्मिक सहारा इस विशे पर स्ताध्दिवसिय अल्विदा तनाव शिविर आयोजित किया गया इस शिविर के अंतरगत चिंता रहित जीवन शैली, गुडबाय टेंशन उत्सव, खुशियो का उत्सव, आनंद उत्सव, परिवर्तन उत्सव, ध्यान उत्सव समेत, महाविजय उत्सव का ओनलाइन आयोजन रहा इस दोरान कारेक्रम के अतीतियों ने अपनी शुपकाम नए भी दी पहले सरवोच शक्ति परमात्मा पिता को समर्पित करिये कि आप समालो मैं मुस्कुरा के सोता हूँ, और सुबह उठे तो भी मुस्कुराते चेहरे के द्वारा, अभी लाइफ स्टाइल अपोजित हो गई, व्यक्ति सोता भी है, तो वाटसेप देखते देखते कब नीम ल पर नहीं, हम एक प्रेक्टिस करेंगे आज से कि सोएंगे तो भी मुस्कुरा के, और उठेंगे तो भी मुस्कुरा के, अब खबर 36 गड़ के बिलासपूर स्टित टिक्रापारा सेवाकेंद्र की है, जहां प्रभारी विके मंजु ने महिला पतंजली व भारत स्वाभिमान से जुड़े साधकों को ओनलाइन कारेक्रम के माध्यम से ध्यान एवं योगा अभ्यास कराया, जिसमें म्यूजिकल एक्जसाइज, प्रानायाम, आसन वो योग निद्रा के अभ्यास विशेश रूप से शामिल थे. इस दौरान अपना वक्तव्य देते हुए बिके मंजु ने सकारात्मक द्रिष्टी को उनको खुशाल जीवन के लिए सबसे बड़ी औश्यदी बताया. तेलंगाना वारंगल के शिवानगर स्तित ब्रह्मा कुमारी इस के विश्व शांती भवन की दूसरी सालगीरा पर औल इंडिया फेडरेशन वाइस मीलर्स के एसोसियेट वाइस प्रेसिडेंट संपन्त कुमार, सी आई सत्य नारायन, वारंगल वेलवे स्टेशन के मैनेज जव श्वी निवास ने शिर्कत कर अपनी शुपकाम नहीं दी, इस अउसर पर सेवाके इंद्र प्रभारी बीके सवीता समेत अन्य बीके सदस्य भी मुख्य रूप से शामिल थे आज की खबरों में बस इतना ही, और कुछ नई खबरों के साथ आप से फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए दीजे हमें इजाज़त, नमस्कार, ओम शैन्ती